हे डियर स्टूडेंट, आज के क्लास में वैसे प्रश्नों को हम लोग आज कवर करेंगे Pol Science के, जो सीधे सीधे आपको यहाँ से छपने वाला रहेगा आपके एग्जाम में, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, हम आज बिहार बोर्ड के सेलेक्टेड क्वेश्चन को आपको यानी प्रोवाइड करने वाले हैं, जो बच्चे का तैयारी बिल्कुल भी नहीं हुआ है। आप इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए, आपको यहाँ से काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। डियर स्टूडेंट, आपको हम बता दें कि अभी आपको वही प्रश्नों का यानी पढ़ना चाहिए जो आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है और ऐसे समय में आपको उन सभी प्रश्नों को भी रटना चाहिए जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। तो चलेगा इसको हम लोग शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों से मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में अपने दोस्तों को एक बार जम करके शेयर कर देंगे। तो चलेगा इसको हम लोग यानी शुरू करते हैं।
पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष यानी कौन था? ये आपके एग्जाम को एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए प्रश्न है। पहला आपका गोविंद वल्लभ पंत है, दूसरा सरदार के एम के पन्निकर है, पंडित हृदय क्या है आपका यानी कुंजरू है, आपका न्यायमूर्ति फजल अली। तो जैसे कि आप लोगों को पता है राज्य पुनर्गठन का गठन जो है उन्नीस सौ तिरपन को किया गया था और यह किसके द्वारा यानी न्यायमूर्ति फजल अली के द्वारा यानी किया गया था। तो इसका आंसर आपका न्यायमूर्ति फजल अली बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर, क्वेश्चन क्या कहलाता है कि सन उन्नीस सौ छप्पन के राज्य पुनर्गठन अधिनियम के अनुसार भारत में किस आधार पर राज्यों की रचना की गई थी? तो आप लोगों को पता गया, पता है कि उन्नीस सौ मतलब ये भाषा के आधार पर किया गया था, बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। और भाषा के आधार पर सबसे पहला राज्य जो बना था वो कौन सा बना था? वो आंध्र प्रदेश था, बिल्कुल आप लोगों को पता होगा। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, देश के विभाजन से कौन सा राज्य जो है सबसे अधिक प्रभावित हुआ था? तो बिल्कुल आप लोगों को पता है कि देश के विभाजन से सिर्फ दो राज्य जो था, एक पंजाब और बंगाल, जो इससे यानी विभाजित मतलब काफ़ी ये हुआ था, ठीक है, प्रभावित हुआ था। क्वेश्चन देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, क्वेश्चन क्या कहलाता है? क्वेश्चन नंबर फोर, किसने द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन दिया था? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी जी ने, नेहरू ने, जिन्ना ने, आपका पटेल ने। तो बिल्कुल आप लोगों को पता है द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने दिया था? बिल्कुल मोहम्मद अली जिन्ना ने दिया था। ये आप लोगों का आंसर बिल्कुल सी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। बहुत बढ़िया, जितने सारे बच्चे आप लोग आंसर दे रहे हैं बिल्कुल आप लोगों का आंसर परफेक्ट आ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर, भारत और पाकिस्तान ने सिंधु नदी में जल समझौता यानी पर हस्ताक्षर किया गया, ये उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ साठ या आपको उन्नीस सौ इकहत्तर में। तो जल्दी बताइए इसका आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? डेफिनेटली आप सभी बच्चे का आंसर यानी बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। जल्दी बताइए इसका आंसर आप लोगों का क्या हो जाएंगे, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर की अगर बात करें तो इसका आंसर आप लोगों का हो जाएगा यानी उन्नीस सौ साठ बता रहे कुछ बच्चे, तो बिल्कुल इसका आंसर आपका उन्नीस सौ साठ होगा या आपका उन्नीस सौ छियासठ होगा या उन्नीस सौ संतानवे। कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर सिक्स नंबर क्वेश्चन, कांग्रेस के युवा तुर्कों में से किसे जाना जाता है? कांग्रेस के युवा तुर्कों में से यानी किसे जाना जाता है? बिल्कुल आप लोगों का आंसर परफेक्ट होना चाहिए। बहुत बढ़िया, क्या बात है, लाजवाब, सभी बच्चे का आंसर बिल्कुल परफेक्ट आना चाहिए, बहुत बढ़िया। तो देखिए इसका आंसर की अगर बात करें तो आप लोगों को पता है कि चंद्रशेखर आजाद आपका यानी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कहलाता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस नेता को दो बार अपनी पार्टी तोड़ी तथा उसका यानी पुनर्निर्माण किया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने, कांग्रेस के किस नेता ने दो बार पार्टी को यानी क्या यानी तोड़ी और साथ में उसका फिर पुनर्निर्माण किया था? तो इसका जो आंसर होगा आपका यानी क्या होगा जल्दी बताइएगा। तो इसका आंसर आप लोगों का हो जाएगा यानी इंदिरा गांधी। बिल्कुल इसका आंसर आपका बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, भारत के प्रथम कानून मंत्री यानी कौन थे? तो बिल्कुल आप लोगों को बताना है भारत का प्रथम कानून मंत्री जो था बिल्कुल सभी बच्चों को पता होगा, राजेंद्र प्रसाद नहीं, सरदार वल्लभ भाई पटेल ये भी नहीं होगा, भीमराव अंबेडकर जी जो थे यानी कानून मंत्री थे, बिल्कुल ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएंगे। और राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति था, सरदार वल्लभ भाई पटेल प्रथम गृह मंत्री था। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा, भारत में वर्तमान में कुल कितने राष्ट्रीय दल है? तो बिल्कुल अभी आपको पता है कि कितने जो है राष्ट्रीय दल है, तो बिल्कुल आठ जो है राष्ट्रीय दल है, तो इसका आंसर आपका आठ बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, भारत में द्वितीय आम चुनाव यानी कब हुआ था? तो देखिए आप लोगों को पता है प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था, ये आप लोगों को बिल्कुल पता है। और प्रथम पंचवर्षीय योजना की अगर बात पूछे तो उन्नीस सौ इक्यावन बताना आपको, ठीक है। तो प्रथम उन्नीस सौ बावन में हुआ था, लेकिन आपसे पूछा जाता है क्या द्वितीय की, तो देखिए पंचवर्षीय योजना जो होता है यानी आम चुनाव जो होता है यानी पाँच वर्ष पर होता है, कितना वर्ष पर? तो पाँच वर्ष पर। तो ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, यानी बावन से लेकर पाँच कितना सल्तौन हो जाता है। तो दूसरा जाहिर सी बात है कि आपका उन्नीस सौ सल्तौन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, उन्नीस सौ सल्तौन इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ ऑप्शन बी दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन क्या कहलाता है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन, भारत में कौन सा यानी कौन सी दलीय व्यवस्था मौजूद है? तो बिल्कुल आप लोगों को बताना चाहिए भारत में जो है अभी यानी बहुदलीय व्यवस्था मौजूद है। कौन सा यानी बहुदलीय, यानी इसका आंसर आपका बहुदलीय राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहलाता है कि भारत का पहला उप प्रधानमंत्री यानी कौन था? चलिए सब बच्चे को पता होना चाहिए, भारत का उप प्रधानमंत्री आपको बताना है, चौधरी चरण सिंह था, सरदार वल्लभ भाई पटेल था, चंद्रशेखर आजाद या लाल कृष्ण आडवाणी। देखिए ये गृह मंत्री भी था और ये उप प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा थर्टी नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, भारत के किस राजनीतिक दल ने पृथक होने पर पूर्व उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी से उन्नीस सौ इकतालीस के मध्य भारत राष्ट्रीय कांग्रेस के अंदर रहते हुए कार्य किया था? तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, थर्टी नंबर क्वेश्चन का आप लोगों को आंसर बिल्कुल परफेक्ट पता होना चाहिए आप लोगों को। तो इसका आंसर आपका यानी कम्युनिस्ट दल इसका राइट आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन आपका डी बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिएगा, अठारह सौ पचासी में किस राजनीतिक दल की स्थापना हुई थी, ये बताइए। चौदह नंबर क्वेश्चन का आपको बताना है। तो बिल्कुल आपको बताना चाहिए अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी का, मुस्लिम लीग का या बीजेपी आपका जनता पार्टी का। तो देखिए अठारह सौ पचासी में भारतीय मतलब अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी का जो है क्या हुआ था, यानी स्थापना हुआ था। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। अगर मुस्लिम लीग का अगर पूछता आपको तो उन्नीस सौ छह आपको बताना है, ठीक है। अगर वहीं अगर आपसे पूछता बीजेपी का तो उन्नीस सौ अस्सी बताते आप। अगर वहीं आपसे पूछता जनता पार्टी का तो आपको उन्नीस सौ सतहत्तर आपको याद रखना, हर एक पॉइंट को आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप हंड्रेड में हंड्रेड सॉल्व करना चाहते हैं तो क्वेश्चन देखिएगा फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, किस राजनीतिक दल ने एक देश एक संस्कृति और एक राष्ट्र का विचार पर बल दिया था? तो ये बिल्कुल आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोगों का बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है, ये भारतीय जनसंघ यानी होगा इसका आंसर आप लोगों का, या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। देखिए एक देश एक संस्कृति एक राष्ट्र के विचार पर बल दिया था, तो वो जो है आप लोगों को बताना है भारतीय जनसंघ या आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी, ये आप इसका आंसर आप लोगों का बिल्कुल डेफिनेटली होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिएगा आपके स्क्रीन पे, उन्नीस सौ अड़तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नियोजन समिति का गठन यानी किसने किया था? यानी उन्नीस सौ अड़तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नियोजन का गठन जो है यह किसके द्वारा किया गया था? तो बिल्कुल आप लोगों को पता है कि सुभाष चंद्र बोस के द्वारा गया था। और सबसे यही जो है सुभाष चंद्र बोस ने जो है उन्नीस सौ अड़तीस में क्या बना था, यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बना था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पर, भारत में योजना आयोग का अध्यक्ष यानी कौन था? देखिए योजना आयोग का स्थापना आप लोगों को पता है कि उन्नीस सौ पचास में होता है और इसका अध्यक्ष जो होता है यानी कौन होता है, बिल्कुल प्रधानमंत्री होता है। लेकिन अभी योजना आयोग को भंग करके दिसंबर दो हज़ार चौदह में जो योजना आयोग को भंग करके अभी कौन सा आयोग लागू किया गया है, नीति आयोग लागू किया गया है। आप इसको दो हज़ार पंद्रह में भी कह सकते हैं या दो हज़ार दो हज़ार चौदह से यानी दो हज़ार पंद्रह के बीच यानी लागू किया गया है नीति आयोग, ठीक है। उसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है और एक गैर संवैधानिक निकाय है, ये भी आपको याद रखना है। इसका आंसर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन एट देखिएगा, किस पंचवर्षीय योजना के समा-, किस पंचवर्षीय योजना में समाज के समाजवादी प्रतिमान को यानी सरकार मतलब साकार करने का यानी ध्येय रखा गया था? तो जल्दी बताइए अट्ठारह नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी दूसरी पंचवर्षीय योजना, यानी ऑप्शन आपका भी बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे। सामाजिक न्याय के साथ विकास का सूत्र यानी किस पंचवर्षीय योजना में यानी अपनाया था? तो ये बिल्कुल इसका आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, उन्नीस नंबर क्वेश्चन का बिल्कुल आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, क्या बात है। देखिए ये आपका चौथी पंचवर्षीय योजना, इसका आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चौथी पंच समाज में सामाजिक न्याय के साथ विकास का सूत्र जो है किस पंचवर्षीय योजना में अपनाया था, ये जो है चौथी पंचवर्षीय योजना राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुआ था? तो डेफिनेटली आप सभी बच्चों को पता होगा राष्ट्रीय विकास परिषद का स्थापना जो है उन्नीस सौ बावन को हुआ था। ये आपका आंसर बिल्कुल बी राइट आंसर हो जाएंगे। और एक चीज़ बता दें आपका, ये उन्नीस सौ बावन में जो प्रथम आम चुनाव हुआ था, उन्नीस सौ इक्यावन में जो है, प्रथम पंचवर्षीय योजना हुआ था, बिल्कुल याद रखना। क्वेश्चन देखिएगा उन्नीस सौ बावन में किस संगठन की स्थापना हुई थी? अभी आपको बताया कि राष्ट्रीय विकास परिषद का यानी स्थापना हुआ था, इसका आंसर आपका सी होगा। योजना आयोग का उन्नीस सौ पचास में याद रखिएगा, एकदम एक एक पॉइंट को आपको वित्त आयोग का आपको बताना कमेंट करके। चलिए क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर, किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का कार्यक्रम को विशेष जो है जोर दिया गया था? देखिए गरीबी हटाओ का नारा जो है इंदिरा गांधी के द्वारा यानी उन्नीस सौ इकहत्तर में दिया गया था। कब दिया गया था ये? उन्नीस सौ इकहत्तर में। ये काफ़ी यानी मतलब ये नारा किसके द्वारा दिया गया था? इंदिरा गांधी के द्वारा दिया गया था, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, यानी किस पंचवर्षीय योजना में, तो ये हो जाएगा यानी ये हो जाएगा आपका यानी पांचवी मतलब पांचवी योजना में, ठीक है। तो इसका आंसर आपका ग जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन क्या कहलाता है, भारतीय योजना आयोग कब यानी समाप्त कर दिया गया था? तो अभी आपको बताया कि दो हज़ार चौदह में जो है इस आयोग को जो है समाप्त करके नीति आयोग लागू किया गया है, ठीक है। इसका अध्यक्ष कौन होता है, यानी प्रधानमंत्री होता है, एक गैर संवैधानिक निकाय है। भारत में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना कब समाप्त हुआ था? तो बिल्कुल डेफिनेटली आप सभी बच्चों को पता होगा। चलिए बिल्कुल सही आंसर आपका यानी दो हज़ार बारह में यानी चेंज हुआ, मतलब ये समाप्त कर दिया गया है। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी किस दल के हैं? बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोगों को बिल्कुल पता है कि ये जो है यानी किसका है, यानी जनता पार्टी का है या भारतीय जनता पार्टी का? तो बिल्कुल जन, भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी का है, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म होता है क्या, बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी। इसका स्थापना उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। क्वेश्चन देखिएगा, प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई थी? ये भी आपको हम बताएं कि उन्नीस सौ पचास में योजना मतलब योजना बना था और उन्नीस सौ इक्यावन में जो है प्रथम पंचवर्षीय योजना लागू किया गया था, ठीक है, जो पाँच वर्ष का होता है। और उन्नीस सौ बावन में जो है क्या प्रथम मतलब राष्ट्रीय विकास परिषद का स्थापना हुआ था और ये आम चुनाव भी उन्नीस सौ बावन में ही हुआ था। क्वेश्चन देखिएगा, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या है? तो आपको बताया प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक यानी पाँच वर्ष पर होता है। तो दूसरा क्या होगा, उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ तक। तो इसका आंसर आप लोगों का भी डेफिनेटली यानी आंसर आपका बी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। बहुत बढ़िया क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर, भारत में द्वितीय पंचवर्षीय योजना कब हुआ था? तो अभी आपको बताया कि उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। इसका आंसर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष यानी कौन होता है? तो बिल्कुल आप लोगों को पता होना चाहिए, इसका आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनतीस नंबर क्वेश्चन का आपको यानी आंसर बताना है। चलिए जल्दी बताइए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल इसका आंसर आपका जो है यानी प्रधानमंत्री राइट आंसर हो जाएंगे इसका आंसर आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन क्या कहलाता है, किसके शासनकाल में मनरेगा कार्यक्रम यानी आरंभ हुआ था? तो बिल्कुल आपको पता है मनमोहन सिंह के कार्यकाल में यानी हुआ था। तो इसका आंसर आपका मनमोहन सिंह बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिएगा, नीचे के देशों में आसियान का सदस्य यानी कौन नहीं है? तो आसियान में कितने देश है कमेंट करके बताइएगा। इसमें जो है आसियान का सदस्य यानी कौन नहीं है, तो ये बिल्कुल आप लोगों को पता होगा, ठीक है। श्रीलंका जो आसियान का सदस्य नहीं है, तो इसका आंसर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, गुटनिरपेक्षता का अर्थ क्या होता है? देखिए गुटनिरपेक्षता का अर्थ जो होता है बिल्कुल आपको पता होगा कि परस्पर विरोधी गुट में शामिल, यानी बिल्कुल ये नहीं होगा, विश्व के किसी सैन्य गुट में शामिल नहीं होना, ये है एकदम बिल्कुल आपका आंसर बी राइट आंसर हो जाएंगे। किसी भी गुट में शामिल नहीं होना, यानी इसका आंसर आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पर, किस देश ने भारत पर आक्रमण कर पंचशील उल्लंघन किया था? तो आप लोगों को पता है कि उन्नीस सौ चौवन में भारत और पाकिस्तान के, चीन और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ चौवन में जो है पंचशील समझौता हुआ था, जिसमें पांच यानी पॉइंट रखा गया था, ठीक है, जिसमें किसी भी देश यानी किसी दूसरे देश पर यानी आक्रमण नहीं करेंगे, उसके अंदरूनी मामले पर हस्तक्षेप नहीं करेंगे, तो इस तरह का यानी पांच पॉइंट रखा गया था, ठीक है। और जो उसका उल्लंघन जो कर दिया था यानी चीन ने जो है इसका यानी पीछे वार करने का नीति ने जो है अपना भारत पर यानी उन्नीस सौ बासठ पर यानी ये जो है चीन ने क्या हमला कर दिया था, ठीक है। तो बिल्कुल आपका आंसर परफेक्ट होगा। शिमला समझौता पर तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर किसके द्वारा यानी हस्ताक्षर किया था? तो भारत का प्रधानमंत्री उस टाइम कौन था, यानी इंदिरा गांधी था, और पाकिस्तान को जो था यानी कौन था, बिल्कुल आपको याद होगा, यानी उस टाइम जो था यानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो था। तो इसका आंसर आपका जुल्फ़िकार अली भुट्टो राइट आंसर हो जाएंगे। बहुत बढ़िया, इसका आंसर आप लोगों का परफेक्ट आंसर आ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन देखिएगा, उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कहाँ किया था? तो बिल्कुल आपको पता है पहला परमाणु परीक्षण पोखरण, यानी जो कहाँ पे यानी राजस्थान में, कहाँ पे है पोखरण, राजस्थान में है, ये आप लोगों को बिल्कुल पता होगा। तो इसका आंसर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, पोखरण आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। दूसरा आपका उन्नीस सौ अंठानवे में, ये भी पोखरण राजस्थान में हुआ था, याद रखिएगा। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन क्या कहलाता है, नेहरू की गुट निरपेक्षता की नीति सबसे पहले परीक्षण यानी कब हुआ था? तो देखिए ये चीज़ आप लोगों का जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर आप लोगों का जो होगा क्या होगा, यानी उन्नीस सौ पचास में कौड़िए की लड़ाई में, यानी इसका आंसर आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिए, भारत ने किस देश के साथ संधि की जिसका प्रस्ताव में पंचशील समझौता सूत्र रखी गई थी? तो आपको बताया भारत और चीन के बीच जो है चीन के साथ रखा गया था, ये आपका ऑप्शन आपका जो है बी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, मैकमोहन रेखा कहाँ है? देखिए मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच एक रेखा है, रेड क्लिफ भारत और पाकिस्तान के बीच है, ये भी आप लोगों को पता है। लेकिन मैकमोहन रेखा जो है ये अरुणाचल प्रदेश में, ये तो आप लोगों को बिल्कुल पता है। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर उनचालीस नंबर क्वेश्चन, प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने किस समझौता पर हस्ताक्षर किया था? तो बिल्कुल आपको पता है कि उन्नीस सौ छियासठ में ताशकंद समझौता जो था, यानी लाल बहादुर शास्त्री और जो है मतलब अयूब खान जो है उन्नीस सौ छियासठ में भारत और पाकिस्तान के बीच जो है मतलब ये समझौता हुआ था, ताशकंद समझौता। और ये आप लोगों को पता है ऑप्शन आपका जो है क्या हो जाएगा, यानी भारत और पाकिस्तान ताशकंद समझौता कब हुआ था आपका, यानी बिल्कुल आपका ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे उन्नीस सौ छियासठ में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पर, भारत ने पहला सफल परमाणु परीक्षण कब किया था? तो अभी आपको बताया उन्नीस सौ चौहत्तर में पोखरण में किया गया था, राजस्थान में, ठीक है। दूसरा उन्नीस सौ अंठानवे में शिमला समझौता किस वर्ष पर हस्ताक्षर हुआ था? शिमला समझौता अभी आपको बताया कि उन्नीस सौ बहत्तर में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और इंदिरा गांधी के द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर में शिमला समझौता हुआ था। उन्नीस सौ बहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच हुई समझौता को क्या कहते हैं? बिल्कुल शिमला समझौता अभी आपको जस्ट बताया, तो इसका आंसर आपका शिमला समझौता एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे। लाल बहादुर शास्त्री का निधन कब हुआ था? तो बिल्कुल आपको बताया कि उन्नीस सौ छियासठ में लाल बहादुर शास्त्री का निधन हो गया था। इसका आंसर आपका बिल्कुल जो है राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन क्या कहलाता है, मैकमोहन रेखा क्या है। देखिए मैकमोहन रेखा आप लोगों को अभी बताया क्लास में कि भारत और चीन के बीच एक रेखा है, भारत चीन और भारत और चीन के बीच क्या है एक सीमा रेखा, बीच का सीमा रेखा है। तो इसका आंसर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा उन्नीस सौ पचपन में किस शहर में एयरफो एशियाई सम्मेलन हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज़ आप लोगों को मैं रिक्वेस्ट करता हूं आप लोगों से कि आप लोग अपना ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि आपके दोस्त लोगों को इससे हेल्प होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप लोगों का क्या हो गया, यानी बिल्कुल बता होगा आपको, यानी इसका आंसर होगा बाडुंग, यानी ऑप्शन आपका भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा उन्नीस सौ बासठ में भारत का किस पड़ोसी देश के साथ यानी युद्ध हुआ था। तो देखिए उन्नीस सौ बासठ में आपको बताया कि उन्नीस सौ चौवन में जो है पंचशील समझौता का उल्लंघन कौन किया था, यानी चीन ने किया था। तो ये कब, यानी उन्नीस सौ बासठ में जो है अपना भारत मतलब भारत पर जो है यानी चीन ने जो है क्या कर दिया था, आक्रमण कर दिया था, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। और उन्नीस सौ पैंसठ में भी आपको पता होना चाहिए पाकिस्तान ने अपना भारत पर आक्रमण कर दिया था, ठीक है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भारत और चीन युद्ध कब हुआ था। तो भारत और चीन उन्नीस सौ बासठ में अभी आपको जस्ट बताया, तो इसका आंसर आपका उन्नीस सौ बासठ राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, ताशकंद समझौता किसके समय श्वेत श्वेत का प्रतिनिधि यानी कौन नेता कर रहा था, तो उस टाइम जो है कर रहा था यानी कौन कर रहा था, बिल्कुल आपको बता कोसीजिन जो कर रहा था, यानी कौन कर रहा था, कोसीजिन, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन 49 का, प्लीज़ देखिए इस तरह का अगर वीडियोज़ में अगर आप वन के अगर लाइक they देते हैं तो मैं इस तरह का वीडियोज़ आपके लिए बहुत ही स्ट्रगल करके हम बनाते हैं। तो बस आप सॉरी वन किलोमीटर आपको हम क्या लिख रहे हैं, तो देखिए वन के आपको एनी लाइक देना है इस वीडियो में, ठीक है, तब हम नेक्स्ट वीडियो फिर इससे बेटर बनाने का कोशिश करेंगे। तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, बिल्कुल आपका आंसर बिल्कुल क्या हो जाएगा, पाकिस्तान राइट आंसर हो जाएंगे। और प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए यहाँ आपको बेनिफिट आपका हो रहा है, मेरा नहीं हो रहा है। आपका एक लाइक और एक मतलब आपका एक इस चैनल से अगर आप जुड़े रहते हैं तो आप अपना एग्जाम का बहुत अच्छा प्रिपरेशन कर लेंगे, घर बैठे आप टॉपर भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, किस देश के प्रभुत्व में एक ध्रुवता यानी कायम हुआ था। तो बिल्कुल आपको पता है ये जो है यानी उन्नीस सौ पैंतालीस यानी द्वितीय मतलब आंदोलन मतलब द्वितीय विश्व युद्ध होने के बाद जो है यानी भारत और सॉरी अमेरिका और सोवियत संघ में दो गुटों में यानी क्या हो गया था, विभाजित हो गया था। लेकिन धीरे धीरे जो है अमेरिका ने क्या कहते थे, एक ध्रुवता यानी कायम कर लिया था। तो इसका आंसर आपका एक ध्रुवता राइट आंसर हो जाएंगे।